Hello everyone, welcome back to the channel. Assessment year 24-25 के आईटीआर फॉर्म्स साइट पर अवेलेबल हैं, लेकिन इस बार की आईटीआर फाइलिंग थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड होगी, क्योंकि इस बार आपको आईटीआर फाइल करने से पहले ये देखना पड़ेगा कि आपके लिए ओल्ड टैक्स रिजीम ज़्यादा बेनिफिशियल है या न्यू टैक्स रिजीम ज़्यादा बेनिफिशियल है। न्यू टैक्स रिजीम इस बार डिफ़ॉल्ट रिजीम है। अगर आपको ओल्ड रिजीम में जाना है तो आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा, उसके बाद ही आप ओल्ड रिजीम में जा सकते हैं। आईटीआर फाइलिंग स्टार्ट हो चुकी है, लेकिन अभी आपको अपना आईटीआर फाइल नहीं करना है। अगर आपका कहीं से कोई टीडीएस डिडक्ट होता है या फिर आपको सेविंग बैंक का इंटरेस्ट अर्न होता है या कहीं से आपकी डिविडेंड इनकम आती है या फिर आपको एफडी पर इंटरेस्ट अर्न होता है, ये सारी चीज़ें अगर आपके पास हैं तो आपको अभी मई तक वेट करना है। Mid of the June best period रहेगा जबकि आप अपना आईटीआर फाइल कर सकते हैं, जिससे कि कोई भी मिसमैच नहीं होगा एआईएस के साथ और आपको डिफेक्टिव रिटर्न का नोटिस नहीं आएगा। इस वीडियो में हम एक एजुकेशनल पर्पस से देखेंगे कि किस तरह से आईटीआर को फाइल किया जाता है, यहाँ पर किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है और एक ओवरव्यू लेंगे कि आईटीआर किस तरह से फाइल किया जाता है। तो सबसे पहले तो हम साइट पर लॉगिन कर लेंगे, इसके बाद ई फाइल में जाएंगे, यहाँ पर इनकम टैक्स रिटर्न्स और फाइल इनकम टैक्स रिटर्न, इस तरह का विंडो आ जाएगा आपके पास। सबसे पहले हम असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करेंगे, 24-25, online mode, continue, start new filing, individual, continue, select ITR form, ITR one देखते हैं, प्रोसीड विद ITR1, स्टार्टेड। अब यहाँ से हमें ऑप्शन सेलेक्ट करना है कि हम क्यों अपनी आईटीआर को फाइल कर रहे हैं। हमारी taxable income more than the basic exemption limit है, यानी कि ढाई लाख रुपए से ज़्यादा की हमारी इनकम है, या फिर यहाँ पर कुछ तीन ऑप्शंस दिए हुए हैं, ये ऑप्शंस आप देख सकते हैं। अगर आप इन ऑप्शंस की वजह से अपनी आईटीआर फाइल कर रहे हैं तो आप सेकंड नंबर पर क्लिक करेंगे, और अगर ये दोनों ही केसेस आपके केस में नहीं हैं तब आप अदर्स पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू। यहाँ पर कहा जा रहा है कि आपका जो आईटीआर है वो प्री फिल्ड होगा आपके एआईएस स्टेटमेंट से या फिर आपके 26 एएस स्टेटमेंट से, लेकिन प्री फिल्ड इन्फॉर्मेशन आपको सिर्फ सहूलियत के लिए दी गई है, लेकिन आपको इसे एक बार क्रॉस वेरीफाई ज़रूर कर लेना है, ये प्री फिल्ड इन्फॉर्मेशन सही है या नहीं। कई बार एआईएस या 26 एएस में भी गलत इन्फॉर्मेशंस आ जाती हैं, तो आपको जो आपके रियल डॉक्यूमेंट्स हैं उनसे इन्फॉर्मेशंस को लेना है और एआईएस को आप एक बेस लेकर चल सकते हैं। अब यहाँ पर हमें एक एक करके सारे कॉलम्स को वेरीफाई करते जाना है। सबसे पहले है पर्सनल इन्फॉर्मेशंस। यहाँ पर हमारा सारा पर्सनल डेटा रिफ्लेक्ट होता है, जैसे कि हमारी डेट ऑफ बर्थ, हमारा PAN number, Aadhaar number, address, contact number, वो सब कुछ हमारे प्रोफाइल से यहाँ पर ऑटो रिफ्लेक्ट हो जाता है। हमें आना है नीचे यहाँ नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट पर। यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे कौन से सेक्टर के एम्प्लॉय हैं हम, central government, state government, PSU, सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशनर हैं, स्टेट गवर्नमेंट पेंशनर हैं या फिर अदर्स। फाइलिंग सेक्शन में सेक्शन 139(1 यहाँ पे ऑटो सेलेक्ट मिलेगा। इसके बाद जो यहाँ पर मेजर चेंज हुआ है वो है do you wish to exercise the option under section 115 BAC of opting out of new tax regime. इसका मतलब ये हुआ कि ये जो आपका फॉर्म है ये न्यू टैक्स रिजीम का ही फॉर्म है। अगर आपको यहाँ से बाहर जाना है यानी कि आपको ओल्ड टैक्स रिजीम में जाना है तो आप येस सेलेक्ट करेंगे कि हाँ मुझे यहाँ से ऑप्ट आउट करना है और मुझे ओल्ड टैक्स रिजीम में जाना है। तो हम येस पे सेलेक्ट कर देते हैं, मतलब कि हमें ओल्ड टैक्स रिजीम में जाना है। तो अब जो आपकी कैलकुलेशंस होंगी वो ओल्ड टैक्स रिजीम के हिसाब से ही होंगी। इसके बाद फिर हम नीचे आएंगे तो यहाँ पे बैंक डिटेल्स है और यहाँ पे क्या लिखा है कि please declare details of all bank accounts held in India at any time during the previous year. आपके जितने भी बैंक अकाउंट्स हैं इंडिया में वो सब आपको यहाँ पर डिस्क्लोज करने हैं। अगर आपका कोई बैंक अकाउंट यहाँ पे रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है तो यहाँ नीचे ऑप्शन मिलेगा आपको ऐड अनदर का, यहाँ ऐड कर सकते हैं आप अपना कोई भी बैंक अकाउंट और इनमें से किसी भी एक बैंक अकाउंट को आपको रिफंड के लिए भी सेलेक्ट करना होगा। इन्फॉर्मेशन चेक करने के बाद हम कंफर्म कर देंगे। इसके बाद हम ग्रॉस टोटल इनकम पर आते हैं। सबसे पहले है सैलरी एग्जेम्पशंस, आपको फॉर्म 16 मिलेगा, उसमें से आप सैलरी एग्जेम्पशंस का अमाउंट यहाँ पे ले सकते हैं। सेक्शन वाइज यहाँ पे दिया हुआ है, अगर आपको एचआरए का क्लेम लेना है तो सेक्शन 10(13A यहाँ पे मिल जाएगा। एलटीए का लेना है तो सेक्शन 10(5 मिल जाएगा। अगर सेक्शन 10 के एग्जेम्पशंस लेने हैं तो सेक्शन 10(14(1 और सेक्शन 10(14(2 यहाँ पे मिल जाएगा। और इसके अलावा अदर्स, अगर आपका एम्प्लॉयर कोई और अदर एग्जेम्पशंस देता है जो आपको फॉर्म 16 में दिख रहे हैं, उसके लिए आप एनी अदर पर जा सकते हैं। यहाँ येस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी लंबी लिस्ट मिल जाएगी कौन-कौन से एग्जेम्पशंस हैं, जैसे कि रिटायरमेंट ग्रेचुटी है, लीव इनकैशमेंट है, कम्यूटेड वैल्यू ऑफ पेंशन है, ये सब रिटायरमेंट बेनिफिट्स हैं। ये सब अगर आपको कोई रिसीव हुए हैं तो वो आप यहाँ पर क्लेम कर सकते हैं। कंटिन्यू कर देंगे। इसके बाद सैलरी की डिटेल्स आती हैं, यहाँ एडिट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप ग्रॉस सैलरी दे सकते हैं जो आपको फॉर्म 16 से मिलेगी। Salary as per section 17, value of perquisites, profit in lieu of salary, ये सारी चीज़ें आपको एज इट इज़ अपने फॉर्म 16 से मिल जाएंगी। अगर आपको कैश में सैलरी रिसीव होती है तो आप 12 मंथ की सैलरी कैलकुलेट करके यहाँ पर सैलरी का अमाउंट दे सकते हैं। इसके बाद नीचे नेट सैलरी आ जाएगी। डिडक्शंस में स्टैंडर्ड डिडक्शन है, एंटरटेनमेंट अलाउंस है और प्रोफेशनल टैक्स है। अगर न्यू टैक्स रिजीम में जाएंगे तो आपको एंटरटेनमेंट अलाउंस और प्रोफेशनल टैक्स का डिडक्शन नहीं मिलेगा, सिर्फ स्टैंडर्ड डिडक्शन का ही डिडक्शन मिलेगा। Income chargeable under the head salary यहाँ ऑटो कैलकुलेट हो जाएगी, इसे सेव कर देंगे। सैलरी के बाद आता है इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, यहाँ एडिट पे क्लिक करेंगे। Type of house property select करेंगे। सेल्फ ऑक्यूपाइड है, अगर आप खुद उसमें रहते हैं और आपने उसके लिए होम लोन लिया हुआ है तो इंटरेस्ट का अमाउंट आप यहाँ पर दे सकते हैं। यहाँ पर आपको माइनस का साइन नहीं लगाना है, ये अपने आप नीचे नेगेटिव में आ जाएगा।
अगर आपकी रेंटल प्रॉपर्टी है तो आप यहाँ लेट आउट सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर जो भी रेंट आपको रिसीव होता है वो रेंट देंगे। Taxes paid to local authority उसका अमाउंट देंगे। इस पर आपको थर्टी परसेंट का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा जो कि ऑटो कैलकुलेट हो जाएगा। अगर आपने होम लोन लिया हुआ है इस प्रॉपर्टी के लिए तो interest payable on borrowed capital, यहाँ पर आप इंटरेस्ट का अमाउंट देंगे। और ये इंटरेस्ट की फिगर आपको कहाँ से मिलेगी? आपने जहाँ से भी होम लोन लिया है वहाँ से आप सर्टिफिकेट निकलवा सकते हैं पूरे साल का, जिसमें कि प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट अमाउंट आपको अलग से दिया होता है। वहाँ से आप इंटरेस्ट पोर्शन ले सकते हैं और जो प्रिंसिपल पोर्शन है उसका डिडक्शन हमें सेक्शन एट्टी सी में मिलता है, जो कि हम आगे देखेंगे। इसके बाद आता है income from other sources. Add पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर है do you have interest income from saving bank account. अगर सेविंग बैंक अकाउंट से इंटरेस्ट मिलता है तो येस पर टिक लगाएंगे। यहाँ पर अमाउंट दे देंगे। ये अमाउंट आपको अपनी पासबुक से मिल जाएगा। और अगर आपका ए I S पूरी तरह से अपडेट हो चुका है तो ए I S से भी आपको ये फिगर मिल जाएगी। इसके बाद है interest from deposits in bank, post office और कोऑपरेटिव सोसाइटी। यहाँ पे येस पे क्लिक करेंगे और अमाउंट दे देंगे। ये फिगर भी आपको अपने ए I S से मिल जाएगी। लेकिन अभी आपका ए I S पूरी तरह से अपडेट नहीं हुआ होगा, इसलिए बेटर रहेगा कि आप अपनी I T R जून में फाइल करें। इनकम टैक्स रिफंड पर अगर आपको कोई इंटरेस्ट रिसीव हुआ है तो वो भी आप यहाँ दे सकते हैं। येस पर क्लिक करेंगे और अमाउंट दे देंगे। इसके बाद नेक्स्ट आता है income from family pension. Family pension मिलती है तो वो अमाउंट दे सकते हैं। डिविडेंड इनकम है उसका अमाउंट दे सकते हैं, या एनी अदर कोई और इनकम है तो वो भी आप यहाँ येस पे क्लिक करके उसका अमाउंट दे सकते हैं। नीचे कंटिन्यू कर देंगे। सारे अमाउंट यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। Interest from saving bank, interest from deposit, interest from income tax refund. कोई और आपने इनकम ऐड की है तो वो एनी अदर में आ जाएगी और नीचे हमारी ये ग्रॉस टोटल इनकम कैलकुलेट हो जाएगी। इसके बाद आता है एग्जेम्प्ट इनकम। यहाँ ऐड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक लिस्ट दी हुई है, यहाँ से आप देख सकते हैं कि कोई भी ऐसी इनकम है आपके पास जो कि एग्जेम्प्ट है तो आप इस शेड्यूल में दे सकते हैं। Agriculture income less than five thousand, any sum received under life insurance policy, statutory provident fund received, recognised provident fund received, scholarship मिली है अगर, award instituted by government, defence medical disability pension, pension received by winners of Paramvir Chakra. यहाँ से आप कोई भी एग्जेम्प्ट इनकम आपके केस में है तो वो ले सकते हैं। एनी अदर का ऑप्शन भी है। अगर आपको रिलेटिव से गिफ्ट रिसीव हुआ है तो उसका आप एनी अदर में यहाँ पे दिखा सकते हैं। अमाउंट दे देंगे और ऐड कर देंगे। सारी हेड ऑफ इनकम कंप्लीट करने के बाद हम नीचे कंफर्म कर देंगे। हमारी ग्रॉस टोटल इनकम यहाँ पे कंफर्म्ड हो जाएगी। इसके बाद आते हैं डिडक्शंस, मतलब कि एट्टी सी से लेकर के एट्टी यू तक कोई भी आपने इन्वेस्टमेंट्स किए हुए हैं तो उसके डिडक्शन यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या क्या है, डोनेशन दिया है सेक्शन एट्टी जी में, पॉलिटिकल पार्टी को अगर डोनेशन दिया है, साइंटिफिक रिसर्च के लिए कोई डोनेशन दिया है, एट्टी जी में रेंट का डिडक्शन लेना चाहते हैं, ये सिर्फ वही लोग लेते हैं जिनको कि एच आर ए नहीं मिलता है। सेक्शन 80 सी में डिडक्शन लेना चाहते हैं, जैसे कि आपने एल आई सी का प्रीमियम पे किया है, पी पी एफ में इन्वेस्टमेंट किया है, सुकन्या समृद्धि योजना में इन्वेस्टमेंट किया है, 5 साल की एफ डी में इन्वेस्टमेंट किया है, एन पी एस है, E L S S mutual funds हैं, काफ़ी सारे यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। सेक्शन 80 सी के मैक्सिमम लिमिट 1.5 लाख रुपए तक होती है। यहाँ पर यहाँ पर येस पर क्लिक करेंगे और अमाउंट दे देंगे। इसके बाद सेक्शन 80 सी सी डी 2 है, जिसमें कि N P S contribution by employer का अमाउंट दिया जाता है। इसके बाद सेक्शन 80 डी आता है मेडिकल इंश्योरेंस के लिए। मेडिकल इंश्योरेंस का प्रीमियम पे किया है या सीनियर सिटीजन पेरेंट्स के लिए कोई भी एक्सपेंडिचर किया है मेडिकल से रिलेटेड, उसका डिडक्शन ले सकते हैं। सेक्शन 80 ई आता है एजुकेशनल लोन के लिए, कोई इंटरेस्ट पेमेंट कर रहे हैं आप, एजुकेशनल लोन लिया हुआ है, उसका डिडक्शन ले सकते हैं। सेक्शन 80 टी टी ए आता है सेविंग बैंक इंटरेस्ट के लिए, टेन थाउजेंड रुपीज़ तक का मैक्सिमम डिडक्शन यहाँ पे अलाउड होता है। और इसके बाद आती है एनी अदर की कैटेगरी, जो कि आपको ऊपर नहीं मिल रहे हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन-कौन से डिडक्शंस आप ले सकते हैं, बशर्ते कि आपने वो इनकर किए हों, कोई भी रॉन्ग डिडक्शन आपको क्लेम नहीं करना है जिसकी कि रिसिट आपके पास नहीं है। 80 D D B medical treatment specified disease, section 80 C C one B N P S contribution किया हुआ आपने। अगेन सेक्शन 80 डी डी है medical treatment of dependent, section 80 U है सेल्फ के लिए मेडिकल ट्रीटमेंट, और नीचे कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे कुछ शेड्यूल्स हमारे पास आते हैं। अगर हम सेक्शन 80 डी में अमाउंट क्लेम करना चाहते हैं तो उसके लिए शेड्यूल फिल करना होगा। सेक्शन 80 जी के लिए भी शेड्यूल है, सेक्शन 80 टी टी ए के लिए भी शेड्यूल है, और शेड्यूल फिल करने के बाद नीचे कंफर्म कर देंगे। डिडक्शंस कंफर्म हो जाने के बाद आता है टैक्सेस पेड। टैक्सेस पेड में यहाँ पर टीडीएस की डिटेल्स आती हैं, साथ ही एडवांस टैक्स की डिटेल्स और सेल्फ असेसमेंट टैक्स पेमेंट की डिटेल्स। जो भी आपका फॉर्म 16 है उसमें से आपको ये टीडीएस की डिटेल मिल जाती है। जो भी आपकी सैलरी से टीडीएस डिडक्ट होगा वो यहाँ पर ऑटो रिफ्लेक्ट हो जाएगा। आपको एक बार क्रॉस वेरीफाई ज़रूर करना है अपने एआईएस से कि सही से ये रिफ्लेक्ट हो रहा है। इसके बाद आता है TDS other than salary. Salary के अलावा कहीं से कोई टीडीएस आपका डिडक्ट हो रहा है, जैसे कि डिविडेंड से या फिर एफडी से, तो वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट होता है। और जो नेक्स्ट यहाँ पे मेन आता है वो है advance tax and self assessment tax. आपने जो भी एडवांस टैक्स पे किया है असेसमेंट ईयर 24-25 के लिए, वो आपका यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। सबसे पहले हम टीडीएस पर आएंगे, सैलरी के टीडीएस पर आएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको ये शेड्यूल फिल करना होगा कि डिडक्टर का टैन नंबर क्या है, name of the deductor, income chargeable under the head salary और टोटल टैक्स डिडक्टेड। जब आपका एआईएस स्टेटमेंट अपडेट हो जाएगा तो ये सारी इन्फॉर्मेशन प्रीफिल्ड हो जाएगी, लेकिन आपको क्रॉस वेरीफाई ज़रूर करना है।
ऐड कर देंगे। अगर कोई सेल्फ असेसमेंट टैक्स का पेमेंट किया है तो वो भी आपको इसी तरह से फिल करना है। चालान की रिसिप्ट से आपको सारी इन्फॉर्मेशंस मिल जाएंगी और उसे ऐड कर देंगे। ये सारी इन्फॉर्मेशंस फिल होने के बाद हम कंफर्म कर देंगे। अब हमारे सारे कॉलम्स कंफर्म हो चुके हैं। अब हम टोटल टैक्स लायबिलिटी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमें अपनी आईटीआर की पूरी कंप्यूटेशन दिखती है, हमारी ग्रॉस इनकम कितनी है, हमने डिडक्शंस कितने क्लेम किए, नेट इनकम हमारी कितनी आ गई, इस पर टैक्स हमारा कितना बना, tax payable on total income. अगर कोई रिबेट मिला है हमें 87A का तो वो ऑटो कैलकुलेट हो जाता है। Health and education cess 4% ये ऑटो कैलकुलेट हो जाएगा। टोटल टैक्सेस आ जाएंगे आपके। अगर आपने देर से टैक्सेस का पेमेंट किया है तो इंटरेस्ट लगता है, वो इंटरेस्ट यहाँ पर ऑटो कैलकुलेट हो जाएगा और एंड में आपका टोटल टैक्स यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अगर आपने पूरी तरह से टैक्सेस पे नहीं किए हैं तो जो भी आपका अमाउंट यहाँ पर आएगा वो आपको पे करना होगा, और अगर आप पूरे टैक्सेस पे कर चुके हैं तो आपको सिंपली अपने आईटीआर को फाइल कर देना है। यहाँ पर हम कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। सारे कॉलम्स कंफर्म्ड हो जाने के बाद ये प्रोसीड का बटन हाईलाइट हो जाएगा। अगर आपके आईटीआर में भी इस तरह से आ रहा है you need to make payment of zero, मतलब कोई भी टैक्सेस ड्यू नहीं है, तो आपको नीचे यहाँ पर बटन मिल जाएगा प्रीव्यू रिटर्न का, आप प्रीव्यू करके और फाइल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके टैक्सेस पूरी तरह से पेड नहीं है तो यहाँ पर आपको पे नाउ का ऑप्शन मिलेगा। वो ऑप्शन आपको नेट बैंकिंग की साइट पर ले जाएगा, जहाँ पर कि आप नेट बैंकिंग से या फिर डेबिट कार्ड से या क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं। आईटीआर सबमिट कर देने के बाद आपको 30 डेज़ का टाइम मिलता है कि आप आईटीआर को ई वेरीफाई कर सकते हैं। ई वेरीफाई करने के लिए आप आधार ओटीपी यूज़ कर सकते हैं, जो कि बेस्ट ऑप्शन है। अगर आधार ओटीपी काम नहीं कर रहा है तो आप बैंक अकाउंट से तो आप बैंक अकाउंट से, डीमैट अकाउंट से या फिर नेट बैंकिंग से भी ई वेरिफिकेशन कर सकते हैं। अगर ये सारे ऑप्शंस भी काम नहीं कर रहे हैं तो आप अपने ITR V का प्रिंट आउट निकाल के उसे बेंगलोर ऑफिस सेंड कर सकते हैं बाई पोस्ट। लेकिन ये सारे काम आपको 30 डेज़ के अंदर कर लेने हैं, वरना आपका आईटीआर इनवैलिड हो जाएगा। सो आई होप कि आज का वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। आईटीआर फाइलिंग अभी आपको नहीं करनी है, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज से था। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then stay safe and healthy.